इनका कोचिमार साब का चलता है और वहाँ पर लड़की जो है बाहर से आती है और सुची जाती का भी लड़की है सब आज तक पहार पुर भी नहींग बाद आप ही लोग की राज में जब एक सेक्षिर सांसता में बचिया सर समझाए नई समझाए और अपने टीम को बुला कर एक खाड़ा थे वह लोग लाठी से यहाँ पर मार दे हैं भी लड़की के च्छकार कान करा था इसके बहुत ज़्यदा चुट लगा है अभी मैं पहाड़पूर होस्पीटर में मौझूद हूँ यह सामुदाइक स्वास्त केंदर है और यहाँ पे एक सर आये हुए हैं और इनके कोचिंग संस्थान के बहुत सारे बच्चे भी आये हैं उनके साथ मार पीट हुआ है और कोचिंग में पूरा बेंच डेस्क बच नमर 11 के कुछ मन चले बच्चे हैं उनका डेली का रोटिंग था कि मैं तेंथ कलास के बच्चियों बच्चो को चूड़ी करता था तो एक तो इसका टाइम फिक्स होता है कि डेली आप इतना बज़े बुलाते हैं इतना बज़े छोड़ते हो तो टाइम का अंदाज था और सब्सक्राइब करते हैं इस चीज की बंड़क हमको कल मिली तो कल साम को उसमें से लाड़का था उड़को मैंने रोका बोला कि एक बताओ अब मैं अभी देखता था पहले हम सोते थे कि चलो भाई आ रहा जा रहा है उसे हमको क्याले ना देना हमारे बच्चों को कोई डिश परकरें लेकि जब इसकोम को सुचना मिली तो उसको मैंने रोका बोला कि एक बताओ भाई तू डेली इसी छुटी के टाइम पर और खेलाइश के टाइम पर आप कहा याते हो पहां जाते हो तो बोल रहा है कि रास्ता है हम हजार बाई हजार बज़ाई तरसका मतलबा हम ठी तो कल थोड़ा धाका मुका हुआ उसके बाद एलो गए और अपने सौफ़ाटियों को जो पहले से इस पर करके वर्दात को दे रहे थे और फिर कुछ और भी लोगों को इसमें सामिल करके मैं पढ़ा रहा था दो बजे के करीम में लोग आए उसमें मेरा दो कलास वरा था एक अत्वा कलास का और एक शाथ्वा कलास कर शारे था तो मैं तुम्न कंडू रहा था और ज्यों कि भी अभी बच्छलि पहर से लांनց करेको थो पहले पहले चार में पहले क्लाद लुग थे अडरा भाव के पास्पोन किया में आजए आप लोग कितने संख्यां I said 8 की संख्याnahme लगभाग 11 की संख्या में आप लोग केतना थे हैं अरे हम हम मैं था और मेरे के जो लेडिश टीचर वो थी या बाकी बच्चे थे कितने थे बच्चे तगरीब़न मना20 San pay में होंगे %of और आठ बच्चे भारी पर चोटा चोटा कलास चोटा कलास के बच्चा क्या करेगा उसके बाद ये लोग आए फिर चार के संख्या में वह रहा है तो इलोग का बल थोड़ा बढ़ गया और कुछ लोग बच्चियों का पास जाकर चेट-चार करने लगे कुछ मुझे लगे जब बच्चिय इस परकार की मन बिरोध की तो उन लोग को भी बेहरामी से मारा गया जिसमें से दो लड़किया ग्यारा को अभी हम लोग यहां पर लागे कुछ को प्रास्मिक थोड़ा मुड़ा था वहां टीटमेट करा दी इसमें से दो लड़कियों को यहां मोतिह कर दिया गया है उनकी हालत बहुत नाजुक है मैं आपके चैनल के मादेम से आज की बरतमान सारकार से पूछना चाहता हूं कि नरेंदर मोदी जी आप नारा लगाते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ आफी लोग की राज में जब एक सेक्षिन साहस्ता में बच्चिया पास एक फाइटर भी था उसके बाद लाठी था चाकु अगर बनाया है वीडियो बनाया हम बीडियो दे दीजेगा ना अब बीडियो जैसे एक ऐसा भी हुआ कि बाद में लोग बनाया है चुकि जब अचाना कोई अटेक कर देता है तो इतना माइंड काम नहीं करता है कि अब उस वारदात को कैद कर लो तो बाद की वीडियो है हम लोगे पास है पूरा अबलावल है अब आगा इसको देखिए को इसे चोट लगा बाबू फाइटर से मारा है काला से मारा है और बेल से पीछा मारा है कौन क्लास में पढ़ती हो आठ्वा में क्या क्या हुआ लोग आहे लोग आम मारने लगा है लो कितना लोग आहे था मतलब 10 बरे हम दिता तुम लोग वी रोध नहीं किया है नthen हम लोग चूचा पढ़ रहा है थे लोग रोग ने कितना संख्या में आया था लोग पंद्रे क्या हुगा है बाबु मारा है लोग जी लगा है एट कलास में क्या गटना हुआ है मारा है लोग आकर कलास में हम लोग पढ़ रहे थे लो ना तो लोग आया लोग और मारा लोग बहुँ पंद्रे को लड़कियों पर गलत नजर डाल रहा था सर समझाए नई समझाए और अपने टीम को बुला कर एक एक वाएग हमला करा दिया है क्लास में पढ़ाई कर रहा था लो हम अपना क्लास समझाए थे सर अपना अचानक से आके सर पे बच्चा सब पे हमला कर दिया है तुम लोगों भी पिता गया है जी क्या इंटेंशन था लोगों का लाड़कियों लोगों के छेडा ताल तो सर माना कदिया तो हम लोग पर सोर पावला मार दिया अई बच्चा सब क्या नाम है यूँआ था लोग पाचान रहा है दूसरे चेतर से आते हम लोग पच्छमी स सर पाचानते सर समझाए था नाम है अपका जैसे मेरा नाम जोखु कुमार सा पड़ा लेकि मुझे लोग सोनु सर की नाम से जानते है कोचिंग क्या नाम है कोचिंग के नाम MS coaching center है कितना कलास तक प्लाते हैं चठा से लेकर तैन सतर की वहां कलास चला है ज़ती है कितने बच लड़की जो है बाहर से आती है करमवा से आती है अगल बोलके आती है सब अंसुची जाती का भी लड़की है सब ऐसा स्थिति है कुछ वहां का समाजिक तोती लड़का जो है पहले से भी घटना घट चुका है लेकि गाव में समझा बुजा कर दूर किया गया और वह इसी आज तक पहाड भी नहीं हुआ था अंस्ता में परवाश करके बाकी बच्चीयों के साथ और बच्चों के साथ जो भी हुआ है दुर्बेवार या फिर कोचिंग सस्तान में घूश करके जितने भी बच्चे जो भी इस वारदात को अंजाम दिये हैं उसके विशे में आप लोगी क्या परतिक्रिया है कॉमेंट सेक्षन वताईएगा